नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस एपिसोड में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे क्या दूध और पालक का एक साथ सेवन हो सकता है नुकसानदायक, जानिए कैसे। दोस्तों, दूध के साथ पालक का कंबीनेशन किसी को भी अजीब लग सकता है। दरअसल भारत में इसे लेकर एक अजीब सी सोच है कि पालक या किसी भी पत्तेदार चीज़ों के साथ दूध और दही वाली चीज़ें नहीं खानी चाहिए। यही नहीं, दही और कुछ और पत्तेदार सब्जियों का कंबीनेशन भी स्वास्थ्य के लिए कई मायनों में नुकसानदायक हो सकता है। दोस्तों, आइए जानते हैं इसके नुकसानों के बारे में। दूध उत्पादों के साथ पालक वाली चीज़ें क्यों नहीं खानी चाहिए? ऐसा कहा जाता है कि पालक में दूध और ऑक्सालिक एसिड में मौजूद कैल्शियम का संयोजन कैल्शियम ऑक्सलेट का क्रिस्टल का निर्माण कर सकता है, जो किडनी या मूत्र पथ के रुकावट का कारण बन सकता है। इसका मतलब यह है कि उन सभी खाद्य संयोजनों पर लागू होता है जिनमें उच्च ऑक्सालिक एसिड सामग्री और कैल्शियम होता है। ये सिर्फ पालक और दूध उत्पादों के लिए ही नहीं, बल्कि पत्तेदार सब्जियों और दूध वाली चीज़ों का भी हो सकता है। दोस्तों, आइए देखते हैं दोनों के गुण और अवगुण, फिर तय करेंगे कि ये दोनों क्यों और किस तरह का प्रभाव हम पर छोड़ते हैं। पालक। दोस्तों, पालक के पोषक तत्वों का प्रोफाइल अगर देखें तो ये हर तरह से स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद होता है। हालाँकि आप इस तथ्य से अवगत नहीं हो सकते कि भले ही पालक कैल्शियम से समृद्ध है, लेकिन यह शरीर द्वारा अच्छी तरह से अवशोषित हो जाता है। एंटी न्यूट्रिएंट ऑक्सैलिक एसिड शरीर द्वारा पिचानवे फीसदी कैल्शियम को अवशोषित होने से रोकता है। इस प्रकार पालक में कैल्शियम का केवल पाँच फीसदी ही अवशोषित होता है। ऑक्सैलिक एसिड क्या है? दोस्तों, यह एक प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला रसायन है जो उस स्तर पर एक खतरनाक जहर भी हो सकता है। हालाँकि आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये हमारे भोजन में मौजूद नहीं होते, लेकिन ब्लीच और एंटी रस्टिंग जैसे उत्पादों में होते हैं। वहीं पत्तेदार साग में भी ऑक्सैलिक एसिड पाया जाता है। शरीर में संसाधित होने वाले या कैल्शियम जैसे खनिजों के साथ मिलकर कैल्शियम ऑक्सालेट बनाता है। फिर ये छोटे क्रिस्टल गुर्दे और मूत्राशय की पथरी बनाने में योगदान कर सकते हैं। ऐसा होने में कुछ साल लग सकते हैं या तत्काल प्रभाव नहीं डालते हैं, पर ये पूरी प्रक्रिया शरीर में लगातार होती रहती है। धीरे धीरे ये गॉल ब्लैडर में पथरी का कारण भी बन सकते हैं। दूध। दोस्तों, दूसरी तरफ दूध है जिसमें कैल्शियम की अच्छी मात्रा पाई जाती है। एक लीटर दूध में लगभग 1100 mg से लेकर 1300 तक कैल्शियम पाया जाता है। कैल्शियम हमारी हड्डियों, मसल कंट्रेक्शन, हार्मोन सीक्रेट और सेंट्रल नर्वस सिस्टम को ठीक करने में हमारी मदद करता है। दोस्तों, क्या दूध के साथ पालक खाना हानिकारक है? आपको यह जानकर खुशी होगी या एक मिथक के अलावा कुछ नहीं है। तथ्य ये है कि डाइटरी ऑक्सलेट के कण ऑक्सलेट के कणों को बनाने में काफ़ी की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, लेकिन उच्च ऑक्सैलिक एसिड वाले खाद्य पदार्थों के साथ उच्च कैल्शियम खाद्य पदार्थों का सेवन करने से वास्तव में गुर्दे की पथरी के गठन का खतरा कम हो जाता है। दोस्तों, डॉक्टर का कहना है कि इस संबंध में वह कहते हैं कि कई प्रयोग किए गए हैं, इस धारणा को मिथक कहा गया है। कैल्शियम वास्तव में सुरक्षात्मक होता है क्योंकि यह पेट में ऑक्सैलेटिक और फास्फोरस को बांधता है, अवशोषण को रोकता है और मूत्र के ऑक्सालेट और मूत्र फास्फोरस को कम करता है, जो गुर्दे की पथरी के निर्माण में योगदान करते हैं। इन क्रिस्टल को शरीर मल के रूप में बाहर निकाल देता है। अगर आप कैल्शियम की कम मात्रा का सेवन करते हैं तो अधिक ऑक्सलेट शरीर में अवशोषित हो जाता है, जिससे मूत्र के माध्यम से ऑक्सलेट का अधिक उत्सर्जन होता है। इसका मतलब यह है कि जब आप उच्च ऑक्सालिक एसिड खाद्य पदार्थों के साथ उच्च कैल्शियम खाद्य पदार्थों का उपभोग करते हैं तो गुर्दे की पथरी के गठन की संभावना कम हो जाती है। दूसरी ओर अगर हम आप कम कैल्शियम आहार के साथ उच्च ऑक्सैलिक एसिड वाले खाद्य पदार्थों का सेवन करते हैं तो आपके गुर्दे की पथरी होने की संभावना भी बढ़ जाती है। दोस्तों, यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वह भी इस जानकारी का लाभ उठा सकें। दोस्तों, आज के एपिसोड में बस इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड में फिर मुलाकात होगी एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।